नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z Process। आज बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों Pradhanmantri Aawas Yojana 2022 का लिस्ट में जिन लोग का नाम था उन लोग को पैसा मिलना शुरू हो गया है। चाहे तो आप चेक कर सकते हैं एक मिनट के अंदर कि किन लोग को पैसा मिल रहा है और किन लोग को नहीं मिला है और किन लोग का पेंडिंग में है, किन लोगों का कितना इंस्टॉलमेंट मिला है। सारा कुछ दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट बतलाने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को आपको लास्ट तक आपको बने रहना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों चेक करने के लिए सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है P M A Y G dot N I C dot I N. इस प्रकार से आपको टाइप करना। टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों Pradhanmantri Aawas Yojana Gramin Kshetra के ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा कट कट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार के इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों आप चेक करना चाहते हैं कि मेरा गांव में pm Aawas Yojana का किन लोगों का कितना इंस्टॉलमेंट मिला है और कौन लोग को अभी तक पेंडिंग में है, कितने लोग को नहीं मिला है, सारा कुछ दोस्तों अगर आप चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा थ्री लाइन के ऑप्शन। थ्री लाइन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा आवास सॉफ्ट, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा रिपोर्ट। रिपोर्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले दोस्तों इस प्रकार से आपको नीचे आना है, इस प्रकार से आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा स्टेटस ऑफ आधार जॉब, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले जो पहला वाला ऑप्शन जो दिख रहा है इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा 2021-22, इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में क्या करना होगा, सबसे पहले सिलेक्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा Pradhanmantri Aawas Yojana ग्रामीण, इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले इस बॉक्स में अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। जिस स्टेट का आप चेक करना चाहते हैं यहाँ से स्टेट का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम को सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए सिलेक्ट कर लेते हैं, डिस्ट्रिक्ट का नाम को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा सिलेक्ट, सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से अपना प्रखंड या ब्लॉक के नाम को सिलेक्ट कर लेना है।
सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों फिर से आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा सिलेक्ट। सिलेक्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से अपना पंचायत का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए अपना पंचायत का नाम को यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे दोस्तों कैप्चा कोड जो दिया गया कैप्चा कोड को यहाँ पे अभी टाइप नहीं करना है। आपका जो है कि आपके पंचायत का लिस्ट जो है कि यहाँ पे ओपन हो जाता है। इस प्रकार से आप नीचे आते हैं तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे देखिए लिस्ट जो है कि यहाँ पे ओपन हो गया है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर, आपको देखने के लिए मिल जाएगा बेनिफिशियरी का नाम देखने के लिए मिल जाएगा, जिनके नाम से आवास जो पास हुए हैं उनका नाम देखने के लिए यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप ये साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा मैरिड स्टेटस आपको देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप ये साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा आधार स्टेटस, यानी कहने का मतलब है कि आपके बैंक खाता में आधार कार्ड लिंक है या नहीं है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे दिख रहा है आपको सीडेड, यानी आपका जो है कि आपके बैंक खाता में आधार कार्ड लिंक है। जैसे आप इस साइड में और नीचे आते हैं दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है नोट सीडेड, यानी इनका जो है कि बैंक खाते में आधार लिंक नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा हाउस स्टेटस आपको देखने के लिए मिल जाता है। जैसे दोस्तों इस साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा बैंक का नाम देखने के लिए मिल जाएगा कि आपका बैंक कौन सा लिंक है, तो यहाँ पे बैंक का नाम देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों जैसे आप इस साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा आपका ब्रांच का नाम देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप ये साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा अकाउंट नंबर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है रजिस्ट्रेशन नंबर यानी सेक्शन नंबर आपको देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा सेक्शन डेट। दोस्तों यहाँ पे देखिए सेक्शन डेट दिया हुआ है 25 फरवरी 2022, 25 फरवरी 2022, इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है। और जैसे दोस्तों आप नीचे आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा मार्च का भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। देखिए यहाँ पे दिया गया 1 मार्च 2022 का दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा अमाउंट, आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि आपको कितना अमाउंट मिलने वाला है, तो इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों जैसे आप ये साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि अभी तक आपको कितना इंस्टॉलमेंट मिला है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इनका जो है कि अभी यहाँ पे एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिला है इनका। दोस्तों देखिए यहाँ पे एक इंस्टॉलमेंट मिल गया, कितना इंस्टॉलमेंट मिला है तो पैंतालीस हजार रुपये यहाँ पे देखिए मिल गया। तीन इंस्टॉलमेंट में जो है कि आपको यहाँ पे दिया जाता है। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं कि हमको कितना इंस्टॉलमेंट मिला है या फिर हमारे गाँव में कितना कितना किनको मिला है इंस्टॉलमेंट, इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि जीरो जिनका लिखा हुआ उनका जो है कि एक भी इंस्टॉलमेंट नहीं मिला है और एक यहाँ पे यहाँ अमाउंट के सामने यहाँ पे एक देखने के लिए जो मिल रहा है तो इनका एक इंस्टॉलमेंट मिल गया है। और दोस्तों जैसे आप ये साइड में आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा नरेगा जॉब कार्ड नंबर आपको देखने के लिए मिल जाता है। और जैसे आप ये साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा मोबाइल नंबर इस प्रकार से।
अगर इसे आप पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस कैप्चा को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। उसके बाद डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। तो चलिए कैप्चा कोड को हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। 30 और 10 कितना होता है, 40। तो यहाँ पे चलिए हम 40 यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। उसके बाद जो है कि डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपके पंचायत का जो है कि इस प्रकार से लिस्ट यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे सही तरीके से यहाँ पे बताया गया है कि कितना किनको installment मिला है, सारा कुछ दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप चेक कर सकते हैं खुद से घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से। तो चलिए वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।